क्या आपको Faisal Town Phase II में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, और अगर करनी चाहिए तो किन साइज के प्लॉट्स में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए? नंबर वन। नंबर टू कि Faisal Town versus Capital Smart City, क्योंकि मैं कैपिटल स्मार्ट सिटी का पायनियर सेल्स पार्टनर हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह उनका टॉप परफॉर्मर हूँ सोशल मीडिया पे भी, तो मुझे ये सवाल कॉमन सुनने को मिलता है कि मैं दोनों प्रोजेक्ट्स को आपस में कंपेयर करूँ। इस हवाले से मैं इंशाल्लाह डिटेल वीडियो बाद में बनाऊंगा, जिसमें आपकी लैंड की टेरेन के हवाले से, आपकी प्राइसेस के हवाले से और आपकी लोकेशन के हवाले से आपको कंपैरिजन वीडियो दे दूंगा। इवन तो कोई मुकाबला नहीं है कैपिटल स्मार्ट सिटी और आप Faisal Town का, क्योंकि एक चार साल प्रोजेक्ट बाद शुरू हो रहा है और एक प्रोजेक्ट की ऑलरेडी चार साढ़े चार साल की लाइफ हो गई है, लेकिन फिर भी मैं इस पर इंशाल्लाह डिटेल वीडियो बाद में बनाने की कोशिश करूंगा। आज की वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि Faisal Town Phase II में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए तो क्यों करनी चाहिए, और अगर करनी चाहिए तो किन साइजेस के प्लॉट्स में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। Faisal Town Phase II में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए तो इसलिए करनी चाहिए कि आपको पहले हमेशा जब इन्वेस्टमेंट कहीं पे करते हैं तो आप देखते हैं कि मैं जो मेरे पैसे जो हैं वो किसकी जेब में जा रहे हैं। यानी कि मैं अगर किसी को पे कर रहा हूँ, एक जगह एक सोसाइटी में प्लॉट ले रहा हूँ जैसे कैपिटल स्मार्ट केस में, तो मुझे पता है कि मैं जिस प्रोजेक्ट के साथ इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ उस प्रोजेक्ट की जो ओनर है उसका नाम है एच आर एल, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा ब्रांड नेम है। ये मैं नहीं कह रहा, ये Faisal Town के ओनर ने इटसेल्फ बैठ के आर ए सी की मीटिंग में कहा था कि कंस्ट्रक्शन के लिहाज से पाकिस्तान की सबसे बड़ी कंपनी जो है एच आर एल है और इसमें कोई दो राय नहीं है। अब इस लिहाज से देखा जाए Islamabad Rawalpindi के डोमेन में तो Faisal Town का नाम जो है वो बहुत बड़ा नाम है, even bigger than DHA, even bigger than Bahria, even bigger than any other housing project in Rawalpindi और Islamabad डोमेन। क्यों बड़ा है? क्यों Faisal Town के डिलीवरेंस ऑफ प्रोजेक्ट। अब मैं काउंट करता हूं आपको प्रोजेक्ट जो Islamabad में ऑलरेडी Rawalpindi Islamabad के डोमेन में डिलीवर हो चुके हैं। सबसे पहले E eleven one, E eleven three, उसके बाद Faisal Hills, Faisal Residencia, Faisal Margalla City, B seventeen, Faisal Town, इस तरह डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो Rawalpindi Islamabad के डोमेन में आई थिंक दस से बारह प्रोजेक्ट बनते हैं जो डिलीवर हुए हैं। बहरिया टाउन में काउंट करें तो तकरीबन आई थिंक आठ फेजेस बनते हैं, डीएचए के आई थिंक तीन चार फेजेस हैं और उसके अलावा बीच में कुछ मिस करके नए फेज नाइन, नाइन को लॉन्च किया जा रहा है। और बाकी ऐसे कोई बड़ा इस Rawalpindi Islamabad में इस तरह से ब्रांड नेम नहीं बनता as compare to Chaudhry Abdul Majeed साहब का जेड एम ग्रुप जो है उन्होंने बहुत अच्छे डिलीवरेंस दिखाई हुई है। अब Faisal Town में इन्वेस्टमेंट मैंने आपको बता दी कि डेवलपर की क्रेडिबिलिटी मैटर करती है कि आप जिस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट में आपके पैसे किस इंडिविजुअल या किस कंपनी की पॉकेट में जाएंगे और उस कंपनी का पास्ट रिकॉर्ड क्या है डिलीवरेंस के लिहाज से। तो इस लिहाज से Faisal Town की फिजिबिलिटी बहुत अच्छी बनती है क्योंकि उसको Chaudhry Abdul Majeed साहब ऑन करते हैं और उसके अलावा जेड एम ग्रुप का पाकिस्तान में एक अच्छा Islamabad Rawalpindi के डोमेन में बहुत बड़ा ब्रांड नेम बनता है। उसकी एग्जाम्पल आप इसलिए ले लें कि आप ई इलेवन वन में चेक कर लें कि किसी भी इंडिविजुअल से पूछ लें कि आज से आई थिंक अठारह बीस साल पहले वहां पे प्लॉट्स लॉन्च हुए थे वन कनाल के दो लाख अस्सी हजार रुपए के। आज उन प्राइसेस प्लॉट की प्राइसेस क्या होगी? गेस व्हाट, आज वहां पे प्लॉट्स की प्राइस जो है चार करोड़ रुपया है। अगर आप चार करोड़ डिवाइड बाय दो लाख अस्सी हजार करें तो आपके पास आंसर जो आता है वो वन, अगर Return on Investment की बात करें तो एक लाख सैंतालीस हजार गुना आपके पास Return on Investment बनता है, एक सौ सैंतालीस गुना, सॉरी एक सौ सैंतालीस गुना आप पे Return on Investment बनता है आपकी प्रिंसिपल अमाउंट का, यानी दो लाख अस्सी हजार इन्वेस्ट करके आपने चार करोड़ अगर कमाया है तो बीस सालों में आपका बनता है एक सौ सैंतालीस गुना Return on Investment. अगर आपने मैंने एक लाख रुपया लगाया तो मेरा एक करोड़ सैंतालीस लाख बन गया, आसान अल्फाज के लिए। एक रुपया लगाया तो एक सौ सैंतालीस रुपये बन गए बीस सालों में। तो ये Return on Investment आपको किसी और प्रोजेक्ट में, किसी भी प्रोजेक्ट में, आप डीएचए ले लें, बहरिया ले लें, सीडीए सेक्टर्स ले लें, आपको देखने में नहीं मिलता। ये तो पहली एग्जाम्पल होगी। अगर आप इसको पर एनम देखते हैं, आप एक सौ सैंतालीस डिवाइड बाय अठारह या बीस कर लें, जितने भी टाइम गुजरा है इसको, तो आपको per annum Return on Investment बनता है सात गुना, seven point four six percent actual number बनता है, सेवन पॉइंट फोर सिक्स टाइम्स, यानी कि अगर आपने लाख रुपए लगाया तो आपका साढ़े सात लाख हो गया एक साल के ड्यूरेशन में। ये फिजिकल ऑन ग्राउंड एग्जांपल है Chaudhry Abdul Abdul Majeed साहब के प्रोजेक्ट की ई इलेवन वन और ई इलेवन थ्री की। या आप मेरी बातों में ना जाएं, आप इसी वक्त ज़मीन डॉट कॉम खोलें, फिल्टर लगाएं ई इलेवन वन का, तो आपको रेट लिस्ट मिल जाएगी और उसकी लॉन्चिंग प्राइस देख लें तो आपको तब भी प्राइसेस का रेट मिल जाएगा। ये एक लिविंग एग्जाम्पल है Rawalpindi Islamabad के डोमेन में। अगर आप देखते हैं डेवलपर की क्रेडिबिलिटी और हिस्ट्री को, ये पहली एग्जाम्पल होगी। अब आते हैं रिसेंट एग्जाम्पल पे। आप Faisal Town की एग्जांपल ले लें, I think वहाँ पे सोलह लाख समथिंग का प्लॉट लॉन्च हुआ था। आज वहाँ पे आपको फिल्टर लगाएं गूगल पे तो आपको प्लॉट की प्राइस जो मिलती है वो मिलती है अस्सी से पचासी लाख रुपया। ये प्लॉट की प्राइस मैं पाँच साल या छह साल की डोमेन में अकाउंट कर रहा हूँ, तो अगर आप सोलह लाख को डिवाइड बाय पाँच या छह करें तो आपका चार या पाँच गुना Return on Investment आपको रिसेंट डेज में Faisal Town में मिला है। Faisal Hills पे आ जाएं तो Faisal Hills में I think सत्रह लाख दस रुपए का प्लॉट था, उन्नीस लाख का प्लॉट था। लमसम ड्यूज जो थी ब्लॉक सी में प्लॉट की वो I think बनती सत्रह लाख दस हजार रुपए। तो आपको वहां पे Return on Investment जो मिलता है, ROI बनता है आपका तकरीबन आज की डेट में वहां पे अड़तालीस लाख से लेके पैंसठ लाख रुपए प्लॉट की प्राइस है। तो वहां पे भी तकरीबन three point four seven to three point five times आपको Return on Investment आज की डेट में मिल रहा है Faisal Hills में ब्लॉक सी में। अब ये तो मैंने एग्जांपल काउंट कर दिया डेवलपर की और आपके Return on Investment की, ये तो एक कॉमन सवाल था, इसमें मुझे मजीद एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके पास ऑलरेडी एक सौ सैंतालीस गुना की Return on Investment की एग्जांपल ई इलेवन वन की फॉर्म में मौजूद है, तो आपको इसमें कोई दो राय नहीं इस बात में कि इसमें आपको अच्छे Return on Investment मिलेंगे with the passage of time. लेकिन एक शर्त है इसमें कि आपने अगर Faisal Town में प्लॉट लेना है तो आपको अपनी इंस्टॉलमेंट डे वन से अपडेटेड रखनी पड़ेगी। यहाँ पे सरचार्ज भी उतने ही हैवी लगाए जाते हैं। पास में अगर आपने किसी से एग्जांपल लेनी है तो Faisal Hills के या Faisal Town के मेंबर से पूछ सकते हैं कि सरचार्ज यानी आपको जुर्माने जो होते हैं वो किस हद तक होते हैं। तो आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले इस चीज़ को लाजमी मद्देनजर रखिएगा, आप इंस्टॉलमेंट दे सकते हैं या नहीं दे सकते। और ये ना करें कि बाद धड़ाधड़ फाइलें डीलरों के कहने में बाय करते जाएं कि पाँच पाँच दस दस फाइलें एक बंदा उठाता जाए, ये काम बिल्कुल ना कीजिएगा क्योंकि कल को इन्वेस्टमेंट नहीं होगी आपकी। अगर फाइलें जैसी बात है इंस्टॉलमेंट नहीं होगी तो आपको ये प्लॉट बहुत महंगे पड़ेंगे। ये तो पहली बात होगी। अब आते हैं दूसरे प्लॉट पे, दूसरी टॉपिक पे कि आपको किस साइजेस के प्लॉट में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। अब देखें जो प्लॉट साइजेस ऑफर किए गए यहाँ पे I think छह साइजेस हैं, पच्चीस पचास है यहाँ पे, पाँच मतलब फाइव पॉइंट समथिंग मरला बनता है आपका, डिवाइड बाय टू ट्वेंटी फाइव कर लें तो आपको नंबर निकल आएगा। तीस साठ का प्लॉट है।
उसके अलावा आपका पैंतीस सत्तर का प्लॉट है, उसके अलावा चालीस अस्सी का प्लॉट है आपका, और इसके अलावा पचास नब्बे और seventy five into one twenty दो कनाल का प्लॉट बनता है आपका। अब इन साइज को देखें तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ जो हमें फर्स्ट कोटा जो सेल्स पार्टनर्स का एलोकेट हुआ था। मेरा आर नंबर है वन वन नाइन, तो मैं आप Faisal Town से वेरीफाई कर सकते हैं सारी चीज़ें। अब इस चीज़ में आप जब इनिशियल डेज मैंने देखा था ना, जब क्लोजिंग हुई थी रेशियो, तो हर बंदे की तकरीबन 90% रेशियो जो थी वो पांच marla पच्चीस पचास के प्लॉट की थी। जाहिर सी बात है पाकिस्तान में पच्चीस प्लॉट पचास के प्लॉट की डिमांड ज़्यादा है, क्योंकि पाकिस्तान की अस्सी फीसद आबादी जो है वो पच्चीस पचास के प्लॉट से पाँच marla के प्लॉट से कनेक्ट करती है कि पाँच marla की छत मिल जाए बस Islamabad Rawalpindi में ना, ये उनका कॉमन टारगेट होता है। और आमतौर पर सैलरी पेशा तबका है। और Chaudhry Abdul Majeed साहब कहते हैं कि मेरा टारगेट जो है ना वो आपकी लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास ऑडियंस है, ना कि मैं बहुत एलीट बंदे को टारगेट करूँ। मेरा टारगेट है इन लोगों को करोड़पति बनाना, जो बेसिक आम अल्फाज में अक्सर आर ई सी मीटिंग में बात करते हैं। और बड़ी अच्छी बात है, बड़ी अच्छी ज़हनियत की ये बात अक्कास है कि इस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं कि हमने छोटे साइज प्लॉट्स को ज़्यादा करना है। अब मैं अगर देखूं वहाँ पे अस्सी परसेंट डिमांड तो पाकिस्तान की बनती है पच्चीस पचास की, लेकिन अगर आप नाइन्टी परसेंट क्लोजिंग जो है वहाँ पर रेशियो देखें तो आपके पच्चीस पचास की क्लोजिंग है, तो आपको लगता है कि इस नंबर पे आपको बहुत ज़्यादा Return on Investment मिलेंगे और बहुत जल्दी मिलेंगे, तो आंसर इज नो। क्यों उसमें नहीं मिलेंगे? इसमें दो अब आगे पॉइंट बन जाते हैं, एक है कि Return on Investment और दूसरा लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू। अब मैं दोनों को बारी बारी एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए ROI जो है ना, Return on Investment, वो बनता है आपकी सप्लाई और डिमांड की चेन पे, कि एक प्रोडक्ट है फॉर एग्जांपल, आपको उसकी डिमांड कितनी है, उसकी सप्लाई कितनी है। रिसेंट डेज में मल्टीपल एग्जांपल कोट करता हूँ, लेकिन मैं आपको रिसेंट एग्जांपल कोरोना कोट करता हूँ कि जब मास्क की जरूरत पड़ी थी आपको तो बीस रुपए वाला मास्क आपका जो हजार रुपए में चला गया था, वो क्यों था कि उसकी डिमांड ज्यादा हो गई थी ओवरनाइट। तो इसलिए डिमांड जो होती है वो हमेशा प्रोडक्ट की प्राइस को डिफाइन करती है कि उस प्रोडक्ट की प्राइस कितनी बनेगी। तो ये एग्जाम्पल आपकी बनती है कॉमन आसान से अल्फाज में एग्जाम्पल। अब पच्चीस पचास की डिमांड तो ज्यादा होगी लेकिन उसकी सप्लाई उससे ज्यादा हो गई है। लेट्स एक बंदे को अगर मैं कॉमन काउंट करूं जो Faisal Town में इस वक्त जो क्लोजिंग हुई है प्लॉट की, तो नाइन्टी परसेंट रेशियो जो है वो पच्चीस पचास के प्लॉट की है, तो आपको उसमें जल्दी ROI मिलने के चांसेस नहीं है अंटिल और अनलेस वो प्रोजेक्ट डिलीवर ना हो जाए और जमीन पे कब्जा ना आ जाए, कैश पे ट्रेडिंग ना स्टार्ट हो जाए, जैसे Faisal Hills में हुआ है, जैसे Faisal Town में होता है कि आपको कैश का प्लॉट मिलता है पांच marla का, delivered developed and possessionable plot जमीन पे मिलता है। टिल द टाइम आप एक्सपेक्ट ना करें कि आपको पांच marla पे अच्छे Return on Investment मिलेंगे। ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट इसमें यह था कि ऑफ साइज प्लॉट जो है उसकी रेशियो, सेलिंग रेशियो जो है वो कम है, क्योंकि जाहिर सी बात है उसकी डिमांड जो है सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ से आई है। तीस साठ से लेके पचहत्तर बाई एक सौ बीस यानी आठ marla से लेके दो कनाल का जो प्लॉट है इसकी डिमांड सारी की सारी जो है ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ से थी। तो इसकी रेशियो जो है वो कंपैरिजन टू, क्योंकि तीन चार दिन की विंडो थी इसमें प्लॉट की बुकिंग की, तो इस इसमें जो मैक्सिमम लोगों ने प्लॉट बुक किए थे वो ओवरसीज पाकिस्तानी थे। तीन चार दिनों में बाहर से पेमेंट इतनी जल्दी नहीं आ सकती, तो इसमें ओवरसीज पाकिस्तानियों का बहुत बड़ा किरदार है कि उन्होंने ऑफ साइज प्लॉट बुक किए।
मेरी ज़ाती राय है और ये मैं वीडियो ज़ाहिर सी बात ऑन the record रहेगी, ये आज मैं वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ तो ज़ाहिर सी बात है आप किसी वक्त इसको बाद में साल बाद दो साल बाद टैली कर सकते हैं। मेरी ज़ाती राय है कि आप ऑफ साइज में इन्वेस्टमेंट करें। अगर आपके पास पाँच marla का बजट है, थोड़ा सा अपने आप को पुश करके आप ना आठ marla का प्लॉट ले लें, आपको आपकी इन्वेस्टमेंट पे Return on Investment ज़्यादा मिलेगा कंपैरिजन टू पाँच marla के। अगर आप देख रहे हैं Return on Investment point of view से कितने का खरीदा और कितने का बेच सकता हूँ आगे, उस लिहाज से अगर देख रहे हैं। अगर आप लेते हैं जी बड़ा प्लॉट का साइज जैसे कनाल और दो कनाल का प्लॉट, तो फिर तो आपका जैकपॉट और आपकी लॉटरी है। उसकी क्यों है? क्योंकि आपको देखेंगे जब भी कोई सोसाइटी अपना मैप रिलीज करती है, मास्टर प्लान रिलीज करती है, तो उस मास्टर प्लान में हमेशा जो होता है प्लॉट की जो सबसे अच्छी लोकेशन होती है वो कनाल दो कनाल के प्लॉट्स की होती हैं। इससे छोटे प्लॉट्स की लोकेशन जो पांच marla का प्लॉट होता है वो सबसे एंड पर रखा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप डीएचए चले जाएं, आपको कनाल दो कनाल की सबसे प्राइम लोकेशन मिलती है। दस marla वहां पे छोटा प्लॉट है, लेकिन किस खूह खाते में फेंका हुआ उसको, उसको मुझे बताने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे गुलबर्ग ग्रीन्स आ जाएं, शुरू में जो प्लॉट्स हैं सारे दस कनाल के, फिर पांच कनाल के, फिर चार कनाल के, फिर आगे रेजिडेंशिया में जाते हैं तो शुरू में कनाल दो कनाल, फिर पीछे जाते हैं तो आपको दस marla पैंतीस सत्तर और आठ marla तीस साठ का प्लॉट। बिल्कुल एंड पे जाते हैं डबल ए ब्लॉक में, गुलबर्ग अंदर दाखिल होने के बाद बीस बाईस किलोमीटर अंदर जाते हैं तो आपको पच्चीस प्लॉट की कटिंग कटिंग मिलती है। क्योंकि जाहिर सी बात है उसकी एंड पे कटिंग इसलिए रखते हैं कि नॉमिनली आबादी ज़्यादा होती है, तो हमेशा आबादी को एंड पे ज़्यादा रखा जाता है। शुरू में नंबर में हमेशा बड़े घर और लेट फॉर्म में रखा रखा जाता है ताकि आपके सोसाइटी की आउटलुक अच्छी बने। तो इसलिए बड़े प्लॉट्स में आपको ऑफ साइज प्लॉट्स में आपको बेनिफिट जो है परचेजिंग का दोनों लिहाज से ज़्यादा है। ये तो होगी कॉमन आपकी Return on Investment की बात कि आपकी सप्लाई कम होगी रीसेल में, डिमांड ज़्यादा होगी कल को, क्योंकि जाहिर सी बात है उनकी लोकेशन अच्छी होगी और उनकी ज़मीन पर डिलीवरी जो है उसके साथ साथ उनकी ओवरऑल जो साइजिंग है वो मैटर करती है नक्शे पे and overall living point of view से। अब आते हैं इसी बार पॉइंट का जो दूसरा टॉपिक था कि अगर आप लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो फिजिबिलिटी कितनी अच्छी है। लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से पच्चीस पचास की फिजिबिलिटी, क्योंकि हर बंदे के डोमेन में आता है, डिमांड में आता है, तो बंदा उसको परचेज करके उस पर घर बना सकता है। लेकिन अब लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो पांच marla की लेट से गली है ना, तो पांच marla गली में एक साइड पे प्लॉट आपके पच्चीस होंगे और एक साइड पे प्लॉट होंगे आपके पच्चीस, तो आपके पचास प्लॉटों की गली बन गई। पचास प्लॉट्स मीन्स पचास घर, पचास घर मीन्स के पचास खानदान, और पचास खानदान मीन्स के हर घर के अगर पांच मेंबर लगाएं तो आपके पचास इंटू पाँच कर लें तो दो सौ पच्चीस की आपकी एक गली बनेगी, दो सौ पच्चीस लोगों की गली। और अगर लेट से चालीस फुट की गली हो तो गाड़ियां जब बाहर खड़ी होती हैं, गाड़ियां बाइक जो भी बाहर खड़े होते हैं, तो आप गली से निकलने के लिए, एग्जिट लेने के लिए आपको जिग जैग होकर यूं निकलना पड़ता है। कभी भी आपको ये नहीं होता कि आप गाड़ी आराम से लेके चले जाएं, इतना आसान नहीं होता, क्योंकि जब आबादी ज़्यादा होती है तो ज़ाहिर सी बात है कंजस्टमेंट ज़्यादा होती है और इस लिहाज से वहाँ पे आपको लिविंग स्टैंडर्ड उतना हाई नहीं मिलता। जिस तरह आप कभी किसी अच्छे जगह ब्लॉक में जाते हैं, किसी अच्छी सोसाइटी में जाते हैं, तो हमेशा दो कनाल और कनाल गली आपको बड़ी साफ सुथरी, बड़ी लश ग्रीन और बड़ी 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 प्यारी सी मिलती है। लेकिन पांच marla की जो हमेशा स्ट्रीट होती है वो हमेशा जंकी टाइप फील होती है कि मतलब वहाँ पर रश पड़ा होता है हमेशा और हमेशा वहाँ पे आबादी ज़्यादा नजर आती है। तो पांच marla में ये एग्जाम्पल है कि आप अगर लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं तो पांच marla हमेशा प्लॉट Sizes में प्लॉट ज़्यादा होते हैं, प्लॉट ज़्यादा, घर ज़्यादा, घर ज़्यादा मीन्स खानदान ज़्यादा, खानदान ज़्यादा मतलब आबादी ज़्यादा। अब आते हैं ऑफ साइज पे, कनाल के प्लॉट में कनाल का फ्रंट होता है पचास और इसका लेंथ होती है नब्बे, यानी पचास बाई नब्बे लेंथ एंड विड्थ को काउंट करें तो कनाल के आपको मोस्टली एक गली में घर देखेंगे तो आपको जहाँ पे 25 प्लॉट बनते हैं वहाँ पे घर बनते हैं, तो यहाँ पे आपको मुश्किल से 10 से 12 घर बनेंगे, क्योंकि उतनी ही अगर गली की लेंथ रखते हैं। मैं गली की लेंथ और विड्थ सेम रख रहा हूँ ताकि कोई बंदा ये ना कहे कि ये बात में ऊंच नीच बड़े प्लॉट्स के लिए ऐसे बात कर रहे हैं। अब जब एक गली में घर होंगे 12 और एक गली साइड में दूसरी घर पे 12, तो बन गए 24। 20 या 24 प्लॉट की अगर गली हो तो अगर मैं लगाऊं वही घर, तो हमेशा आप देखेंगे कनाल की गली में घर जो हैं वो हमेशा कम बने होते हैं एज कंपेयर टू पाँच marla की गली में घर ज़्यादा बने होते हैं। तो लेट्स से मैं 20 की मैं लगाता हूँ सारे घरों पे, अगर आबादी भी आई हो तो 20 घरों पे आबादी हो तो 5 बंदे अगर मैं पर घर लगाऊं तो बन गया 100। एक तरफ आपको एक गली में 250-300 बंदा मिलता है और एक गली में आपको लिविंग जो ह्यूमन बीइंग मिलता है वो मिलता है 100। 100 मतलब इंडिविजुअल से मुराद का रश कम होगा और गली के अंदर आपको, आपको जिग जैग होकर यूं बाहर गली में निकलना नहीं पड़ेगा क्योंकि घर ही ज़्यादा कम है, तो आपको घरों में डेफिनेटली आबादी भी कम मिलतेगी, तो आपको लिविंग स्टैंडर्ड उतना ही अच्छा मिलता है। ये तो लिविंग स्टैंडर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जांपल होगी कि अगर आप 5 marla को प्रेफर कर रहे हैं तो ट्राई करें कि 8 marla पे जाएं, और अगर आपने 8 marla प्रेफर करना है तो ट्राई करें कि आप 10 marla पे जाएं। हमेशा ऑफ साइज पे जाएं as compare to in size के। दो रीजंस, एक तो 5 marla का प्लॉट बिका ज्यादा है, हर डीलर की तरफ से जो क्लोजिंग हुई है वो 5 marla प्लॉट की ज्यादा हुई है, और दूसरी बात कि आपको लिविंग स्टैंडर्ड जो मिलता है वो हमेशा आपको ज़ाहिर सी बात है ऑफ साइज प्लॉट का ज्यादा अच्छा मिलता है। ये तो दो एग्जाम्पल होगी। तो मैंने शुरू से बता दिया आपको प्रोजेक्ट का, प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करें तो हमेशा ओनर देखें कि ओनर की क्रेडिबिलिटी क्या है। मेरा एक ज़ाती राय है, मैं हमेशा छोटी मोटी सोसाइटीज़ के साथ काम नहीं करता, हमेशा जो ब्रांड सोसाइटीज़ होती हैं उनके साथ काम करता हूँ, जैसे कैपिटल स्मार्ट हो गया, Faisal Town हो गया, उसके अलावा आप न्यू मेट्रो देख लें। उसकी वजह ये होती है कि ब्रांड प्रोजेक्ट से आप जब काम करते हैं तो आपको पता होता है आपके इन्वेस्टर या आपके एंड यूजर की इन्वेस्टमेंट सिक्योर है। बेचने को जितना मेरा नेटवर्क है या जितना मेरे अल्हम्दुलिल्लाह क्लाइंटल है, मैं बेचने को छोटी मोटी सोसाइटीज अगर उठाऊं तो मैं हज़ारों फाइलें बेचूं और हज़ारों फाइलों का मतलब मैं करोड़ों रुपया कमाऊं, अरबों रुपया कमाऊं, बट मेरी वो प्रेफरेंस नहीं है। हम हमेशा ट्राई करते हैं कि हमेशा ब्रांड के साथ काम करें। आपकी मैंने एग्जांपल दे दी Chaudhry Majeed साहब की कि उन्होंने पास्ट में 30 साल में डिलीवर करके दिखाया है और Islamabad पिंडी के डोमेन में सबसे बड़े डेवलपर का, सबसे बड़े जो आप कह लें कि, अ, अ, जो पायनियर सेल्स पार्टनर, पायनियर लोग हैं डिलीवर करने में, उनमें उनका नाम आता है। तो ये एक बहुत बड़ी रीज़न है उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करने की। ये तो टॉपिक 1 हो गया था कि अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए तो क्यों करनी चाहिए। टॉपिक नंबर 2 था कि किन साइजेस के प्लॉट्स में आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि 5 marla से लेकर 2 कनाल तक फिजिबिलिटी किस चीज़ की अच्छी बनती है। बाकी जाहिर सी बात है हर बंदा अपने बजट के लिहाज से देखते हुए इन्वेस्टमेंट करता है, तो इसमें मेरी कोई दो राय नहीं है। अगर आपका बजट बनता है तो आप डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट करें, बट ये मेरी राय थी कि आपको लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो लाइफ स्टैंडर्ड नहीं मिलेगा और आप इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं तो आपको वो स्टैंडर्ड नहीं मिलेगा जिस तरह आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं Faisal Town में इन्वेस्टमेंट करने से पहले। So viewers, this was it from today. अगर आपको Faisal Town investment के हवाले से कुछ भी बुकिंग के मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। अगर आपको हमारी वेबसाइट विजिट करनी हो तो W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। रिजवान चीमा को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।